नमस्कार दोस्तों, online learning steno चैनल में आप सभी का स्वागत है। 80 शब्द प्रति मिनट की गति से संपादकीय डिक्टेशन स्टार्ट होगी थोड़ी ही देर बाद। दोस्तों, ये सभी आउटलाइन आपको हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पर भी मिल जाएगी, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। चलिए शुरू करते हैं 80 शब्द प्रति मिनट। स्टार्ट। जलवायु परिवर्तन का असर अब दुनिया की बड़ी झीलों पर भी नज़र आने लगा है। एक अध्ययन में यह खुलासा हुआ है कि दुनिया की करीब आधी बड़ी झीलों का जल स्तर कम हो रहा है। ऐसे समय में जब पेयजल का गंभीर संकट महसूस किया जा रहा है और पानी के प्राकृतिक स्रोतों के संरक्षण पर जोर दिया जा रहा है, यह नया खुलासा और चिंता पैदा करता है। अमेरिका के वर्जीनिया विश्वविद्यालय के वैज्ञानिकों ने लगातार 28 सालों तक अध्ययन करने और उपग्रह से ली गई लाखों तस्वीरों के आधार पर यह खुलासा किया है। झीलों का जल स्तर कम होने की बड़ी वजह मानव उपभोग और बढ़ती गर्मी बताई गई है। इस तरह सरकारों और जल संचय के लिए काम करने वाले सामाजिक संगठनों के लिए यह चेतावनी की घंटी है। झीलें एक प्रकार का प्राकृतिक जलाशय हैं जिनके पानी का उपभोग पेयजल और उद्योगों आदि के काम में किया जाता है। जिस तरह नदियों का जल स्तर घटते जाने की वजह से दुनिया के अनेक शहरों में पेयजल का गहरा संकट पैदा हो गया है, उसी तरह झीलें अगर सिकुड़ती गईं तो यह संकट और गंभीर होता जाएगा। झीलों, जलाशयों और अन्य प्राकृतिक जल स्रोतों के सूखते जाने को लेकर लगातार अध्ययन होते रहे हैं। उनके आंकड़ों से वजहें भी स्पष्ट हैं, मगर उनके संरक्षण को लेकर जिन व्यवहारिक उपायों की अपेक्षा की जाती है, उन पर अमल नहीं हो पाता। झीलों का स्रोत आमतौर पर पहाड़ों से आने वाला पानी होता है। वह बर्फ़ के पिघलने या फिर वर्षा जल के रूप में संचित होता है। मगर जलवायु परिवर्तन की वजह से जिस तरह दुनिया भर में गर्मी बढ़ रही है, उसमें कई जगह पहाड़ों पर पहले की तरह बर्फ़ नहीं जमती और ना पर्याप्त वर्षा होती है। फिर उनसे जो पानी पैदा होता है उसका अनुपात बिगड़ चुका है। बरसात की अवधि कम और बारिश की मात्रा कम या अधिक होने से या तो झीलों में पर्याप्त पानी जमा नहीं हो पाता या फिर बहुत कम समय में बहुत ज़्यादा पानी इकट्ठा होकर नीचे की तरफ बह जाता है और फिर साल के बाकी दिनों में उनमें पानी ना आने से उनका स्तर नीचे चला जाता है। दूसरा कारण पहाड़ों पर लगातार बढ़ रही पर्यटन संबंधी और औद्योगिक वाणिज्यिक गतिविधियां हैं। हमारे यहाँ उत्तराखंड के पहाड़ इसके बड़े उदाहरण हैं। वहाँ बड़े पैमाने पर शुरू हुई विकास परियोजनाओं की वजह से ना सिर्फ पहाड़ों के धसकने और स्खलित होने की घटनाएं बढ़ी हैं। स्टॉप। दोस्तों, आपको हमारी डिक्टेशन कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अपने सुझाव जरूर दें। धन्यवाद, मिलते हैं अगली वीडियो में।